बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Paper Hacker में, और मैं हूं Suraj Raj. आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं जो भी छात्र Bsc 2nd year में है, Zoology का फर्स्ट पेपर है 2022 में आने वाले क्वेश्चन की बात करने वाले हैं। आप इन क्वेश्चनों को याद करके 85% प्लस लाएंगे। तो सभी छात्रों से कहना चाहूँगा कि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और दोस्तों को शेयर कर दीजिए। मैं यहाँ बात करने वाला हूँ वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल यूनिवर्सिटी जो है जौनपुर में, उसके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन देने वाला हूँ। तो फर्स्ट पेपर में क्या क्या आपको याद करना है जिससे आप 85% प्लस लेके आए। तो दोस्तों मैं जो आपको बता रहा हूँ वही क्वेश्चन को देखना है, बाकी कुछ और देखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जो जो क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ वही क्वेश्चन पेपर में आएंगे, बाकी कुछ और पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, बाकी आप जो पढ़ रहे हैं कोई भी इशू नहीं है, लेकिन सभी छात्रों से कहना चाहूँगा कि आपका भाई बहन high school inter BA BSc BCom कर रहा है तो आप उन्हें जरूर बताइए कि पेपर हैकर्स को अभी सब्सक्राइब करें और वहां से स्टडी करें। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड हो रहे हैं यूनिवर्सिटी बाय यूनिवर्सिटी। देखो सबसे पहले आपको ये देखना है कि जो हार्डमानिया है, हार्डमानिया के लक्षण को आपको याद कर लेना, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हार्डमानिया और आपसे पूछता है, मैं आपको दूसरे बताऊंगा, लेकिन यहाँ ध्यान से देख लीजिए, हार्डमानिया के बारे में आपसे पूछेगा। और मैं नीचे जाता हूँ, हार्डमानिया में एक एनिमल आता है जिसको कहते हैं एम्फियोक्सिस। एम्फियोक्सिस को हम वैक्रियोस्टोमा के नाम से भी जानते हैं। इसके पाचन तंत्र, उत्सर्जन तंत्र के बारे में आपसे पूछता है। हिल ऑर्गन और ऑरल हुड, ये जो ऑर्गन होते हैं इसके पार्ट होते हैं, इस एनिमल के पार्टों के बारे में कुछ पूछ लेता है। वही बात करूं नीचे यूको, देखो यूरोकार्डेटा, दूसरा संघ होता है यूरोकार्डेटा। ठीक है, तो यूरोकार्डेटा के बारे में आपसे पूछता है कि यूरोकार्डेटा क्या है। यूरोकार्डेटा में एक एनिमल पाया जाता है जिसे बोलते हैं हार्डमानिया। तो हार्डमानिया की बाहर संरचना और उनके आहार नाल के बारे में पूछता है। उसके बाद में आप देखेंगे कि सरीसृप के बारे में याद रखेंगे और हार्डमानिया का टेलपोल लार्वा को याद कर लेना है। ठीक है, उसके बाद में आता है सरीसृप के समान लक्षणों के वर्गीकरण के बारे में याद करेंगे कि सरीसृपों का जो क्लासिफिकेशन कैसा होता है। ठीक है, और उसके बाद में आता है एक विषैले सर्प के विष कह सकते हैं उपकरण या फिर दंत सूत्र से बोलते हैं, दंत यंत्र के नाम से जाना जाता है, ये आप याद करेंगे। साथ ही साथ विषैले, देखो याद रखिए विषैले और विषहीन सर्पों के बारे में याद करके जाएंगे, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। और साथ ही साथ निकोटाइन क्या होता है, निकोटाइन क्या होता है, इसके प्रकार क्या होते हैं, निकोटाइन is most important है। उसके बाद में हम नीचे जाएंगे और आपको देखने को मिलेगा, मैं आपको सिंपल तरीके से बता रहा हूँ, तो जो क्वेश्चन आपको बता रहा हूँ वही पढ़ना है। ठीक है, और उसके बाद में नीचे हम जाएंगे और नीचे आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा एक बैलोग्लॉसिस, और ये आपका आ जाएगा। देखिए Zoology के फर्स्ट पेपर की बात करने वाले हैं, इसमें मछलियों के बारे में भी कुछ पूछता है। ठीक है, उसके बाद में दोस्तों क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है एग्जाम में, याद रखेंगे सभी लोग। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन देखने को मिलता है आपको एग्जाम में, वो मिलता है, मैं आपको बता दूं हेमिकॉर्डेटा को छोड़ देंगे, लेकिन आपसे मेमल्स के बारे में पूछता है, जो आपको आ, मैं इस तरीके से कह सकता हूं कि स्तनधारियों के बारे में पूछता है, स्तनधारी क्या होते हैं, स्तनधारी की संरचना के बारे में, उनके दंत विन्यास मतलब कि दांतों जो होती है, दांतों की संरचना कैसी होती है, वो हमसे पूछ लेता है एग्जामर। और साथ ही साथ ये मोस्ट इंपोर्टेंट भी है क्वेश्चन बहुत ज़्यादा। और आपसे ये देखिए मेम्बल्स, जलीय मेम्बल्स कौन से होते हैं, जलीय स्तनधारी कौन से होते हैं, उसके बारे में आपसे पूछ लेता है। आ, बाकी मैं यहाँ आपको नहीं बताऊंगा, नीचे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और है वो हम आपको टिक लगवा देते हैं, बाकी यही क्वेश्चन को आपको पढ़ के जाना है। कुछ मछलियों के बारे में पूछता है, जो मछलियाँ होती है, मान लीजिए जो फिश है, ठीक है, जो मछली होती है, याद रखेंगे मछली जो होती है, ठीक है, मछली श्वसन, श्वसन मतलब कि मछली के श्वसन के बारे में, ठीक है, मछली किस तरीके से श्वसन करती है, सांस कैसे लेती है, आप ये याद करेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है। तो मछली श्वसन कैसे करती है ये आपको देखना है, मछली श्वसन कैसे करती है, सांस कैसे लेती है, रेस्पिरेटरी सिस्टम के बारे में आप देखेंगे मछली के। और वही मैं बात करूँ, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है मछली के बारे में, याद रखेंगे इस बात को। और मैं यहाँ नीचे जाएंगे और नीचे आपको देखने को मिलेगा, देखिए मछली के लक्षण उदाहरण सहित आपको बताना है फिश के बारे में। और उसके बाद में आता है पादप विहीन उभयचर क्या होते हैं, उभयचर is most important है, पादप विहीन उभयचर किसे बोलते हैं। मछलियों के कुछ नाम आपसे पूछ लेता है, जैसे कि एकिनिस एक मछली होती है, एकिनिस भी एक मछली है, हिप्पोकैम्पस भी एक मछली है। इन मछलियों के बारे में आपको मतलब क्लासिफिकेशन करने के लिए बोल देता है, तो आप वो भी पढ़ के जाएंगे, जो भी आपके गेस्ट पेपर में नोट्स में मछलियों के बारे में दे रखा है। उभयचर is most important है, जो मैंने आपको बताया था वही क्वेश्चन आएंगे। और विलुप्त सांपों के बारे में पूछ लेता है, याद रखिए क्वेश्चन आता है कि विलुप्त जो सर्प है भारत के अंदर, ठीक है, जिसे हम सरीसृप बोलते हैं, तो विलुप्त सरीसृप के बारे में आपको देख लेना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो ये क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे जो मैंने आपको क्वेश्चन बताया है। और एक क्वेश्चन हो सके तो बैलोग्लॉसिस जो आता है उसके अंतर संरचना को देख लेना है, बाकी कुछ और खास देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी यहाँ, ठीक है। और मैं आपको यहाँ दोबारा से एक बार देखता हूँ, देखो ये क्वेश्चन और देखना, प्रोटो, प्रोटोथी जो थीरिया होती है और मेटाथीरिया, जो उन दोनों में अंतर आपसे पूछ लेता है, ठीक है। ये क्वेश्चन आपसे ज़रूर पूछे जाते हैं, इसलिए इन क्वेश्चनों को आप ज़रूर याद करिए। देखो प्रोटोथीरिया और मेटाथीरिया में आपको समान लक्षण देखने को मिलते हैं, वही मैंने अभी नीचे जो टिक लगाया था वही यहाँ पे याद करेंगे। बाकी यहाँ कुछ और देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, यही मोस्ट इंपोर्टेंट है, और बाकी सब रहने दीजिए, आप यही क्वेश्चन को पढ़ के जाइए, बाकी कुछ और नहीं पढ़ना है। आज की वीडियो कैसे लगी कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइए, ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कर देना है। Thank you for watching video, channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। Bye bye.